Hello दोस्तों, टाटा मोटर्स कंपनी में वैकेंसी निकला है। कंपनी पे रोल पे, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपको अगर टाटा मोटर्स कंपनी में आवेदन करना है तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा किस तरीके से आपको आवेदन करना है, क्या सैलरी मिलेगी और आपको कंपनी में अगर आप जॉब करते हो तो आपको कितना घंटा जॉब करना पड़ेगा और जॉब लोकेशन कहाँ पे रहने वाला है, कौन-कौन सी लाइन है, वहाँ पे क्या मैन्युफैक्चर किया जाता है और आपको टाटा मोटर्स कंपनी में जॉब क्यों करना चाहिए, वो सारी डिटेल्स मैं एक्सप्लेन करूँगा। मैं खुद टाटा मोटर्स कंपनी में एज अ अप्रेंटिस कर, कर किया था 2020 में, तो मुझे जो चीज़ पता है वो चीज़ मैं आपसे शेयर करूँगा, क्योंकि मेरे खुद मैंने एक साल वहाँ पे जॉब किया, एक साल से शायद ऊपर हो गया था। तो वो चीज़ मैं आपसे शेयर करूंगा कि अगर आप टाटा मोटर्स में कंपनी पे रोल पे जॉब करते हो या तो फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जॉब करते हो तो आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाले, क्या फैसिलिटी मिलने वाली है। अगर आप अपने 10 मिनट निकाल के इस वीडियो को पूरा वॉच करेंगे तो आपको पूरा डिटेल्स समझ आ जाएगा किस तरीके से आवेदन करना है, क्या क्या फैसिलिटी मिलने वाली है एक्स्ट्रा। आप हमारी चैनल पे अभी नए आए हैं या तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नीचे जो आपको रेड कलर का बटन दिख रहा है उसको ऑन करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कीजिए। मैं ऐसे ही जॉब वैकेंसी का वीडियोस अपलोड करता हूँ और आप तक नोटिफिकेशन आएगी और आप इजीली किसी भी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड, मैं आपकी लैपटॉप की स्क्रीन पे आपको लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Tata motor Sanand plant job vacancy. यहाँ पे आईटीआई वाले, डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, 10 पास 12 पास वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो है निम का जो वहाँ पे मैन्युफैक्चर का ट्रेनिंग चलता है, वहाँ पे मेल फीमेल दोनों के लिए वैकेंसी निकाला जाता है। और जो कंपनी पे रोल पे है, जो वहाँ पे आईटीआई डिप्लोमा के लिए है, और जो आईटीआई के बाद जिनके पास एक्सपीरियंस है वो लोग कॉन्ट्रैक्ट बेस पे भी जॉब कर सकते हैं और कंपनी पे रोल पे आ, मतलब कि टीम लीडर डिप्लोमा वाले और जो आईटीआई वाले हैं वो C T one C T two ऐसा company training, company training one, company training two इस तरीके से रहता है, वैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले मैं कंपनी पे रोल की बात करूंगा, पहले हम आईटीआई क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे मेरे साथ देख सकते हो all ITI trade Sanand plant Tata Motors job requirement. तो हम कंपनी के बारे में थोड़ा एक बार नज़र रख लेते हैं। तो कंपनी में टियागो, टिगोर और नेक्सॉन के इंजन मैन्युफैक्चर किया जाता है। उसके बाद वहाँ पे टिगोर और नेक्सॉन कार मैन्युफैक्चर किया जाता है। उसके बाद वहाँ पे इलेक्ट्रिकल व्हीकल का भी अभी एक नया लाइन चालू हुआ है, वहाँ पे भी रिक्वायरमेंट निकलता है। इलेक्ट्रिकल जो कार मैन्युफैक्चर किया जाता है वहाँ पे भी टाटा मोटर्स में ही किया जाता है। वो इज़ वर्किंग, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वही चीज़ आपके साथ मैं शेयर करूँगा। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेस पे कंपनी पे रोल पे जॉब के लिए अप्लाई करते हो तो आपको कंपनी गेट पे जाके इंटरव्यू देना है। उसके बाद यहाँ पे only for male female both can apply. और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट इस जॉब के लिए आ, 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 मतलब कि अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको 9000 सैलरी आपका जो स्टाइपन रहेगा। उसके बाद आपको 4000 अटेंडेंस रिवॉर्ड मिलेगा। 4000 अटेंडेंस रिवॉर्ड में बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है, तो आप 26 डेज कंटिन्यू वर्किंग करेंगे तो आपको वहाँ पे मतलब कि जो 4000 रुपये यहाँ पे जो आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं वो आपके अटेंडेंस में ऐड किया जाएगा, मतलब कि आपकी इन हैंड सैलरी 12500 हो जाएगी। उसके बाद जो लोग एक साल का एक्सपीरियंस है, दो साल का एक्सपीरियंस है, उन लोगों को कंपनी ट्रेनिंग पे उन लोगों को ओवर टाइम मिलता है। ओवर टाइम का पैसा आपको अलग से मिलेगा। ये तो आपका जो इन हैंड सैलरी है वो कंपनी बेस मतलब की सैलरी है। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे आईटीआई वाले कैंडिडेट वाले अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट को आईटीआई आपने किया है या तो प्राइवेट आईटीआई किया है, दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। एनसीवीटी, जीसीवीटी किसी भी से आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे ट्रेड के बारे में लिखा गया है, मैं एक बार एक बोल दूंगा, जहाँ पे fitter, electrical, welder, painter painter, उसके बाद diesel mechanical, COPA, turner, machining, tool room and उसके बाद motor mechanical and vehicle, MMV, उसके बाद मतलब कि यहाँ पे सारे ऑलमोस्ट सारे टेक्निकल ट्रेड है। उसके बाद यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो 18 से और 25 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए जब आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और करते हो। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात की है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपको इजीली आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो अगर जैसे ही आप अप्लाई करते हो तो कंपनी गेट पे आपको सारे यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट लिखे गए हैं ये सारे डॉक्यूमेंट लेके कंपनी गेट पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जैसे कंपनी गेट पे जाएंगे तो आपका आधार कार्ड और वैक्सीन सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। वहाँ पे आपका आधार कार्ड और वैक्सीन सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन होने के बाद आपको कंपनी एचआर में दिया जाएगा। वहाँ पे आपको एक टेस्ट देना पड़ेगा जो कि नॉर्मली हर बंदे को पास कर दिया जाता है। उसके बाद एक आपका एचआर का पर्सनल इंटरव्यू होगा। उसके बाद आपको मेडिकल करने का बोल मतलब कि होगा। उसके बाद आपका ज्वाइनिंग मतलब कि विद इन दो या तीन दिन में आपको मतलब बताया दिया मतलब कि इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है और आपको इस डेट पे ज्वाइन करना है। मैक्सिमम दो दो दिन में तो हो जाता है, लेकिन कभी कभी संडे या सैटरडे आ जाता है तो उस कंडीशन में आपको दो या तीन दिन का डिले हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट आप एक बार देख सकते हो, मतलब ऑलमोस्ट सारे डॉक्यूमेंट लेके आना है, जैसे कि यहाँ पे ten marksheet, Aadhaar card, PAN card, passport size photo, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। उसके बाद यहाँ पे डेट, तो यहाँ पे डेट बीस दो को मैंने यहाँ पे लिखा है, बट अगर आप यहाँ पे देखेंगे नीचे तो चौबीस चार को है, जहाँ पे मैं नोटिफिकेशन आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख लेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो तो चौबीस चार को इंटरव्यू। कभी भी इस वीडियो को आप देख रहे हैं एक मंथ के बाद, एक साल के बाद या दो साल के बाद, लेकिन आपको गूगल पे सर्च करना है आईटीआई जॉब बेटा या आईटीआई जॉब बेटा। आप जैसे ही सर्च करेंगे आपको पहले नंबर पे वेबसाइट देखने को मिलेगा, उसी वेबसाइट को आप ओपन करना है। यहाँ पे आपको टाटा मोटर सर्च करना है, नहीं तो आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद हम कॉन्ट्रैक्ट बेस के आईटीआई वालों के लिए बात कर देते हैं। तो यहाँ पे सुकमा का कॉन्ट्रैक्ट चलता है, टाटा मोटर्स कंपनी में सुकमा का कॉन्ट्रैक्ट चलता है। वहाँ पे सोलह हज़ार आपको सैलरी मिलेगा, प्लस आपको एक घंटा ओवर टाइम करेंगे तो एक सौ चौदह रुपये आपको ओवर टाइम मिलेगा। अगर आप कंपनी में मतलब कि चार घंटे का ओवर टाइम, दो घंटे का, चार घंटे का ओवर टाइम वहाँ पे लगता है और बारह घंटे की कभी कभी शिफ्ट रहती है। तो ऐसे मतलब कि आप ओवर टाइम करते हो तो आप चार घंटे भी ओवर टाइम करेंगे तो आपको मतलब कि एडिशनल सैलरी की हम बात करें तो मतलब कि चार सौ रुपया हम मान के चलते हैं, चलो तो चार सौ रुपया आप एक दिन ओवर टाइम करते हो तो ऐसा आप पूरे मंथ में और दस दिन ओवर टाइम करते हो तो चार हज़ार रुपया आपका ये सैलरी हो गया। यहाँ पे यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हो चार हज़ार रुपया आपका ओवर टाइम का सैलरी हो गया, प्लस आपका जो सी टी सी है वो सोलह हज़ार तो है ही, सोलह प्लस चार बीस हज़ार आपका सैलरी हो गया। तो इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपको थोड़ा ज़्यादा सैलरी मिलेगा। मैं रिकमेंड करूंगा हो सके तो आप कंपनी पेरोल पे ही अप्लाई करें, बट आपको कंपनी मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेस पे अप्लाई करना है तो आप कर सकते हो। यहाँ पे आपका टोटल सैलरी सोलह हज़ार plus canteen P F E S I की आपको फैसिलिटी कंपनी की तरफ से प्रोवाइड की जाएगी। आपका बारह हज़ार सब कुछ करने के बाद इन हैंड चौदह हज़ार सैलरी आपको इन हैंड मिल जाएगी। डॉक्यूमेंट यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद हर बार मैं डॉक्यूमेंट के बारे में नहीं बताऊंगा। यहाँ पे एक सौ बारह रुपये आपको एक घंटे का ओवर टाइम का मिलने वाला है। उसके बाद आपको जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपको इंटरव्यू देना है तो मुनि कृपा आश्रम है सानंद, जैसे ही आप सानंद बस स्टैंड जाएंगे वहाँ पे आपको ऑटो वालों को बोलना है मेरे को टाटा मोटर्स कंपनी में इंटरव्यू है और वहाँ पे मेरे को मुनि कृपा आश्रम में जाना है, तो वहाँ पे आपको सीधा वो दस या बीस रुपये में वहाँ पे लेके जाएंगे। वहाँ पे सानंद बस डेपो से तीन किलोमीटर की दूरी पे मुनि कृपा आश्रम है। उसके बाद हम आगे बात करें तो यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट नंबर है, उस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और हम अभी बात करते हैं कि जो लोग डिप्लोमा वाले हैं उनके लिए, तो डिप्लोमा वाले के लिए हम एक पोस्ट को ओपन करते हैं। यहाँ पे Tata Motors requirement 2023 diploma latest job vacancy. Okay, यहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, हंड्रेड कैंडिडेट के लिए ऑन रोल जॉब है। उसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं टेबल ऑफ कंटेंट, जो जिन लोगों को पता नहीं है टेबल ऑफ कंटेंट किसको बोलते हैं, यहाँ से आप किसी भी क्लिक जगह पे क्लिक करके उस जगह पे पहुँच सकते हो। उसके बाद यहाँ पे कंपनी के नाम के बारे में बात करें, ये सारी चीज़ें मैंने आपसे एक्सप्लेन कर दिया। क्वालिफिकेशन से हम सीधा स्टार्ट करते हैं तो diploma diploma engineering with it automobile automobile और आपको मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल और मेटाट्रॉनिक्स से आपने डिप्लोमा किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। आपका मतलब कि जब अप्लाई करते हो और कंपनी गेट पे जाते हो तो नौ बजे से ग्यारह बजे के बीच में आपको कंपनी गेट पे चला जाना है इंटरव्यू देने के लिए। उसके बाद जब आप जॉब ज्वाइन करते हो तो अठारह से तेईस के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर बारह हज़ार पाँच सौ सैलरी मिलेगा, नेक्स्ट ईयर आपकी पंद्रह हज़ार सैलरी हो जाए, इसके नेक्स्ट ईयर आपको अठारह हज़ार सैलरी, उसके नेक्स्ट ईयर आपको बाईस हज़ार पाँच सौ सैलरी, हर साल आपको दस टेन परसेंट का इंक्रीमेंट मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पे आपका फैसिलिटीज़ की बात करें तो canteen P S I E S I जो दूसरी कंपनी में जो जो फैसिलिटी मिलती है वो सारी फैसिलिटी आपको टाटा मोटर्स कंपनी में मिल जाएगी। और आपकी जो पोस्ट रहने वाले है वो डी ई टी की रहने वाले, उसके बाद नेक्स्ट ईयर टीम लीडर की आपकी पोस्ट हो जाएगी।
तो अब रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट के बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, पहले मैं बात कर चुका हूँ उसके बारे में। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिप्लोमा वालों के लिए ये सारी चीज़ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप डिप्लोमा करने के बाद टाटा मोटर्स कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपका टेंथ में 16 प्लस एसएससी मतलब कि टेंथ में आपका साठ परसेंट से ऊपर परसेंटेज होना चाहिए। उसके बाद आपका डिप्लोमा में 6.5 प्लस सीजीपीए होना चाहिए, जबकि आपका इंजीनियर आपका एक भी बैकलॉग लाइव में नहीं होना चाहिए। मतलब कि आपका एक बैकलॉग आया, उसके बाद आपने उसने मतलब कि सॉल्व कर दिया तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। डिप्लोमा ख़त्म करने के बाद आपका दो साल का या एचएससी मतलब दसवीं के बाद आपका दो साल का गैप नहीं होना चाहिए। मतलब कि दसवीं 2020 में कंप्लीट किया, उसका इक्कीस बाईस में कुछ नहीं किया, उसके बाद तेईस में आपने डिप्लोमा में एडमिशन लिया तो आप टाटा मोटर्स कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। एज लिमिट सर हर कंपनी मतलब कि बंदे के लिए सेम ही है, अठारह से तेईस ईयर। उसके बाद यहाँ पे बाकी कोई चीज़ मुझे इंपॉर्टेंट नहीं लगती है, ये जो चीज़ थी वो मैंने बता दिया। उसके बाद यहाँ पे कोविड के बारे में जो बताया गया है कि आपके दो वैक्सीन डोज होने चाहिए, वो एक मतलब कि वहाँ पे एक हाईलाइट क्वेश्चन है, तो आपका वो होना चाहिए, आपके पास वैक्सीन सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। वैक्सीन सर्टिफिकेट कैसे निकालना है वो पता नहीं तो आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे रिक्वायर मतलब कि नोटिफिकेशन के ऊपर हम चलेंगे तो यहाँ पे नोटिफिकेशन आप देख सकते हो यहाँ पे कि जो जो चीज़ मैंने बोली वो सारी चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। और आप इस वीडियो को एक मंथ, दो मंथ, चार मंथ के बाद भी देख रहे हो तो सीधा हमारी वेबसाइट पे आइए, I T I job बेटा अथवा जॉब अलर्ट भी आप देखें सर्च कर सकते हो। जॉब अलर्ट डॉट इन उस वेबसाइट पे भी आपको टाटा मोटर्स जैसी सारी कंपनी की वैकेंसी की अपडेट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो W W W dot job alert dot in की वेबसाइट पे आपको ओपन करना है, यहाँ पे भी आपको हर कंपनी की वैकेंसी की अपडेट देखने को मिल जाएगी। Thank you for watching, मिलते हैं नए वीडियो में नई जॉब वैकेंसी के साथ।